नमस्कार, स्वागत है सभी anganwadi बहनों का poshan tracker ऐप की एक नई वीडियो में। तो बहनों, आज की ये जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जैसे कि इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि poshan tracker ऐप की ओर से एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही सराहनीय काम किया गया है anganwadi सेविकाओं के लिए। आज तक ऐसा नहीं हुआ था। poshan tracker ऐप की ओर से एक बहुत ही अच्छी अपडेट आई है। जैसे कि अगर आप anganwadi सेविका हैं और poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो विभाग वालों ने एक customer care helpline number जारी किया है। जी हाँ, आप लोगों के लिए एक customer care helpline number जारी कर दिया गया है, जो कि मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि कस्टमर केयर helpline number जो है वो है वन फोर फोर जीरो और एट। ये कस्टमर केयर helpline number है। यहाँ पे आप poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग कोई भी समस्याओं का समाधान आसानी से पा सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताएंगे कि कैसे आपको क्या करना है, कैसे आपको कॉल करना है, कब से कब तक आप कस्टमर केयर में कॉल करके अपनी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोग बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप सभी anganwadi बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करते हैं हमें अच्छा लगता है और हम आपके लिए इस प्रकार से नए नए वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि हमने अभी यहाँ पे poshan tracker ऐप को ओपन कर रखा है। यहाँ से हमको क्या करना है, इसको बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद आपको क्या करना है कि कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम या कोई भी ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे poshan tracker लिख के सर्च करना है। poshan tracker लिख के सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे poshan tracker का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे खुल के आ जाएगा। इस पर आप लोग जैसे ही टच करेंगे तो आपको यहाँ पे कस्टमर केयर helpline number का जो एक अपडेट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे आते हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ पे इंट्रोड्यूसिंग poshanhelpline, ये जो helpline number है वन फोर फोर जीरो एट, यहाँ पे आप किसी भी प्रकार की समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। poshan tracker में किसी भी प्रकार की समस्या आप लोगों को आ रही है तो आप डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल करेंगे। कैसे कॉल करेंगे, चलिए हम आपको कॉल करके दिखा देते हैं। कब से कब तक आप लोग यहाँ पे कॉल करके बात कर सकते हैं। यहाँ पे फ़ोन वाला जो ऑप्शन है इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम कीपैड को ओपन करेंगे। यहाँ पे हम टाइप करेंगे वन फोर फोर जीरो एट, ठीक है। यहाँ पे हम इसको कॉल लगाते हैं। अभी हम यहाँ पे कॉल लगा रहे हैं लेकिन अभी लग नहीं रहा है, थोड़ी देर के बाद यहाँ पे कॉल लग जाएगा। तो अभी हम कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे कॉल कट गया। फिर से दोबारा हम यहाँ पे कॉल को लगाएंगे।
ट्रैकर में आपका स्वागत है। poshan tracker helpline में आपका स्वागत है। यह सेवा सोमवार से शुक्रवार सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक उपलब्ध है। सार्वजनिक छुट्टियाँ के अतिरिक्त। धन्यवाद।
तो देख सकते हैं कि अभी यहाँ पे poshan tracker helpline पे हमने कॉल किया तो यहाँ पे क्या जवाब आ रहा है। जो कस्टमर केयर helpline number जारी किया गया था वन फोर फोर ज़ीरो एट, तो हमने इस पर कॉल लगाया तो उधर से क्या जवाब आया कि आप इस नंबर पे यानी कस्टमर केयर helpline number पे सोमवार से लेके शुक्रवार तक ही बात कर सकते हैं। और इसका जो टाइमिंग है वो दस बजे सुबह से लेके शाम के छः बजे के बीच आप लोग सोमवार से शुक्रवार के बीच में कॉल करके अपनी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। शनिवार और रविवार के दिन छुट्टी है, इसलिए आप लोग उस दिन कॉल नहीं कर पाएंगे, सिर्फ और सिर्फ सोमवार से लेके शुक्रवार तक ही कॉल कर पाएंगे। तो इस प्रकार से ये कस्टमर केयर helpline number जारी की गई है। अब आप लोग पूछेंगे कि कस्टमर केयर helpline number में हम लोग कौन-कौन सी समस्याओं के बारे में पूछ सकते हैं, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि आप लोग poshan tracker ऐप से छोटी सी छोटी समस्या और बड़ी से बड़ी समस्या को आप लोग अपने कस्टमर केयर helpline number में कॉल करके पूछ सकते हैं। जैसे कि लाभार्थियों के बारे में कोई भी जानकारी आपको समझ में नहीं आती है, डिटेल्स भरने नहीं आता है, गर्भवती महिला का डिटेल्स आपको भरने नहीं आता है, आधार सत्यापन करने में आपको प्रॉब्लम आती है या दैनिक ट्रैकिंग से रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो आप लोग अपनी समस्याओं को साफ शब्दों में समझाइएगा कि मुझे ये समस्या हो रही है, सर आप हमें बताने की कोशिश कीजिए कि हम इसको कैसे ठीक कर पाएंगे। तो उधर से जो कस्टमर केयर वाले हैं वो आपको आसान भाषा में समझाएंगे ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए और आप लोग अपना काम आसानी से कर पाएँ। तो ये जो helpline number जारी किया गया है ये बहुत ही अच्छा है, आप सभी anganwadi सेविकाओं को सुविधा प्रदान करने के लिए जारी किया गया है। और अब आप लोग पूछेंगे कि क्या हम लोग कस्टमर केयर helpline number में रजिस्टर मोबाइल नंबर से कॉल कर पाएंगे या अदर किसी नंबर से कॉल कर सकते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि आप लोग अदर किसी नंबर से भी कॉल कर सकते हैं या रजिस्टर मोबाइल नंबर से भी कॉल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग किसी भी नंबर से कॉल करके अपनी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। ये जो कस्टमर केयर helpline number जारी किया गया है वो आप लोगों को कैसा लगा और आज की ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में भी आप हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।